जी हाँ, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर सीकर जिले से मिल रही है। सीकर के दो पुलिस थानों और क्यूआरटी टीम ने बड़ी कड़ी मशक्कत के बाद छह लोगों को फिर से हिरासत में ले लिया है। इस मामले में आपको बता दें कि इन सभी पर आरोप है कि लक्ष्मणगढ़ इलाके में पेट्रोल पंप पर लूट की वारदात को अंजाम देने के लिए नेशनल हाईवे पर लूट वारदात की साजिश बना रहे थे। इसी के चलते पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंची और छह लोगों को हिरासत में ले लिया है। वहीं पुलिस की जांच पड़ताल में सामने आया कि छह में से पांच पर पहले से इस मामले दर्ज हैं और इन पांचों लोगों को अभी जमानत हुई थी और जेल से बाहर आने के चलते इन्होंने फिर से साजिश रच ली। इस मामले में फिर से गिरफ्तार हो गए। इस मामले के चलते लक्ष्मणगढ़ थाना इंचार्ज राजेश कुमार ने बताया कि बुधवार रात गश्त के दौरान सीकर सदर थाना अधिकारी सुनील कुमार जोगिड़ ने सूचना दी, जिसमें नेशनल हाईवे बावन पर नरोदड़ा गांव की तरफ जाने वाली सड़क पर पांच से छह लोग एक बिना नंबरी कार में बैठे थे, पेट्रोल पंप पर लूट वारदात को साजिश बना रहे थे। जिसके बाद सूचना मिलने पर क्यूआरटी टीम और सीकर सदर थाना पुलिस टीम के साथ मिलकर मौके पर पहुंची और दबिश दी, जिसमें आपको बता दें कि नेशनल हाईवे बावन पर अन्नपूर्णा होटल के पास टीम पहुंची और वहां पांचों को दो बोलेरो कैंपर के साथ सभी को हिरासत में ले लिया। इसमें आपको बता दें कि टीम जब बोलेरो गाड़ी के पास पहुंची तो बैठे सभी लोग इसमें एक दूसरे से बात कर साजिश रच रहे थे। इस मामले के चलते छह लोगों को हिरासत में लिया। इन छह लोगों की पुष्टि कर दी गई। लक्ष्मणगढ़ थाना इंचार्ज राजेश कुमार ने बताया कि आरोपी सुरेंद्र महिला पर लक्ष्मणगढ़ और नारोली गांव में पांच मुकदमे और संजय मेघवाल पर नौ प्रकरण समेत नायक पर पांच प्रकरण, अनिल जाट पर छह मुकदमे, अनिल खींचड़ी पर पांच मुकदमे। आरोपी राकेश गढ़वाल पर पहले कोई मुकदमा दर्ज नहीं था, अब उन पर भी हो गया है। आगे पुलिस प्रशासन द्वारा सभी को हिरासत में लेकर मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की नई ताज़ा अपडेट के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।